जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। कल हम लोग अनुच्छेद बहत्तर तक देखे थे, तो आज देखेंगे इस वीडियो में नेक्स्ट। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, संविधान से संबंधित महत्वपूर्ण अनुच्छेद है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के प्रश्न से। अनुच्छेद पचासी, अनुच्छेद पचासी में क्या कहता है? तो अनुच्छेद पचासी में लोकसभा को भंग करने की जो शक्ति है वो राष्ट्रपति के पास है। लोकसभा को भंग किया जा सकता है। लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है, उससे पहले भी इसको भंग किया जा सकता है। उसी इसको लोकसभा को निम्न सदन कहते हैं। और उसी में एक है उच्च सदन, जिसको राज्यसभा कहते हैं, राज्यसभा को उच्च सदन कहते हैं। तो वो उसको भंग नहीं किया किया जा सकता है क्योंकि वह अस्थायी सदन होता है और लोकसभा एक अस्थायी सदन है। ठीक है, तो अनुच्छेद पचासी में लोकसभा को भंग करने की जो शक्ति है वो राष्ट्रपति के पास है। अनुच्छेद 123 देख लेते हैं। तो अनुच्छेद 123 क्या कहता है? तो अनुच्छेद 123 जो कहता है, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है कि अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है वो राष्ट्रपति के पास है। अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है वो राष्ट्रपति के पास है। जो अभी वर्तमान में जो दिल्ली में जो जो हुआ है उसमें केंद्र सरकार अध्यादेश जारी करके और जो कलेक्टर ऑफिसर सबका जो पोस्टिंग है उसको अध्यादेश जारी करके केंद्र सरकार अपने पास रख लिया है। अनुच्छेद 143, अनुच्छेद 143 में क्या कहता है? तो अनुच्छेद 143 में कहता है कि राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से सलाह ले सकते हैं, परंतु उनको वो मानने के लिए बाध्य नहीं है। उनको मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्य नहीं है। अनुच्छेद तिरसठ, अनुच्छेद तिरसठ में क्या कहता है? तो अनुच्छेद तिरसठ में कहता है यही कि भारत के एक उपराष्ट्रपति होंगे, भारत के एक उपराष्ट्रपति होंगे। जो वर्तमान में उपराष्ट्रपति भारत के जगदीप धनखड़ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं अनुच्छेद चौंसठ। तो अनुच्छेद चौंसठ में कहता है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति होंगे। राज्यसभा के सभापति उपराष्ट्रपति होते हैं। ठीक, अनुच्छेद चौहत्तर, तो अनुच्छेद चौहत्तर में क्या है कि राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद की स्थापना होगी। राष्ट्रपति को, जैसे राष्ट्रपति का भी भाषण केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा तैयार किया जाता है, वैसे ही राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद की स्थापना होगी। अनुच्छेद पचहत्तर, तो अनुच्छेद पचहत्तर में मंत्रिपरिषद का प्रधान जो होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। मंत्रिपरिषद का जो प्रधान होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी।
अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, अनुच्छेद छिहत्तर। तो अनुच्छेद छिहत्तर में भारत के महान्यायवादी, ये भारत के विधि अधिकारी होते हैं। भारत के विधि अधिकारी, मान लीजिए कि भारत किसी दूसरे देश से अगर कोई भी चीज़ को लेकर अगर केस होता है तो क्या होता है, उस केस को लड़ते कौन है, महान्यायवादी लड़ते हैं। तो अनुच्छेद छिहत्तर में महान्यायवादी की चर्चा है। अनुच्छेद उनासी, तो अनुच्छेद उनासी में संसद का गठन है। संसद का जो गठन है अनुच्छेद उनासी में है। एक ट्रिक आप लोग याद रखिएगा, सरला, स से संसद है, र से राज्यसभा, ल से लोकसभा। तो उनासी अस्सी इक्यासी, तो उनासी में संसद का गठन राज और अस्सी में राज्यसभा और ल से लोकसभा, तो इक्यासी में। तो उनासी में संसद का गठन। अनुच्छेद अब अस्सी देखते हैं, तो अस्सी में है राज्यसभा का गठन, यानी उच्च सदन, राज्यसभा को उच्च सदन भी कहा जाता है। चलिए अगला देख लेते हैं कुछ। अनुच्छेद इक्यासी, अनुच्छेद इक्यासी में क्या है, तो लोकसभा का गठन है, यानी निम्न सदन जिसको कहते हैं। अनुच्छेद सौ, अनुच्छेद इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो बता रहे हैं लिखे हुए हैं। तो अनुच्छेद सौ में क्या है, तो अध्यक्ष जो महोदय जो होते हैं लोकसभा के अध्यक्ष, वो उनको निर्णायक मत देने की शक्ति प्रदान है उनके पास। उनके पास शक्ति है कि अगर वोट टाई हो जाए तो वो अपना एक मत किसी को भी दे सकते हैं। नहीं, निर्णायक मत देने का अधिकार किसको है, तो लोकसभा के अध्यक्ष को है, जो किस समय अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद सौ में है। अनुच्छेद एक सौ पाँच, अनुच्छेद एक सौ पाँच में क्या कहता है कि संसद को विशेष अधिकार है, संसद को विशेष अधिकार है किसी भी चीज़ पर कानून बनाने के लिए। चलिए अनुच्छेद एक सौ आठ, अनुच्छेद एक सौ आठ में है संयुक्त अधिवेशन, जो अभी तक अनुच्छेद संयुक्त अधिवेशन तीन बार बुलाया जा चुका है, जिसको बुलाने का अधिकार राष्ट्रपति के पास है। बुलाने का अधिकार किसके पास है, राष्ट्रपति के पास है। लेकिन इसमें आपको क्वेश्चन दो पूछता है कि बुलाने का अधिकार बुलाता कौन है, तो राष्ट्रपति बुलाते हैं, लेकिन इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं, तो लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। याद रखना है कि अनुच्छेद एक सौ आठ में संयुक्त अधिवेशन है। संयुक्त अधिवेशन कहने का मतलब क्या हुआ कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्यों को एक साथ बुलाने का अधिकार जो है वह राष्ट्रपति के पास है। अनुच्छेद एक सौ दस, अनुच्छेद एक सौ दस में है धन विधेयक, बिल मन, जो मनी जो, जो है अनुच्छेद एक सौ दस में धन विधेयक है, ठीक, और धन विधेयक लोकसभा में ही पेश होता है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न अनुच्छेद एक सौ बारह, वार्षिक वित्तीय विवरण। वार्षिक वित्तीय विवरण का जो चर्चा है अनुच्छेद एक सौ बारह में है, जिसको हम लोग बोलचाल की भाषा में बजट कहते हैं, ठीक है। चलिए अनुच्छेद एक सौ सोलह, क्योंकि बजट शब्द का प्रयोग जो है संविधान में कहीं भी इसका चर्चा नहीं है, है किसका, तो वार्षिक वित्तीय विवरण का है। अनुच्छेद एक सौ सोलह लेखा अनुदान, यानी अलग से कुछ दशाओं में बजट, जैसे जैसे पहले रेल बजट अलग से आता था, ठीक है, वैसे ही मतलब अलग से कुछ दशाओं में बजट और भी चीज़ों में जो अलग से बजट दिया जाता है। जैसे मान लीजिए कि आपातकालीन जो अगर कोई भी चीज़ पर मतलब मुसीबत आ जाए तो बजट में ये रखा जाता है कि मान लीजिए कि भूकंप आ जाए या कहीं बाढ़ आ जाए तो उस राज्य को देने के लिए अलग से बजट में यह प्रावधान किया जाता है। तो ये सब चीज़ें किस में है? तो अनुच्छेद 116 में है। अनुच्छेद 116 में। अनुच्छेद 117 वित्त विधेयक, अनुच्छेद 117 में क्या है? वित्त विधेयक है। चलिए अगला देख लेते हैं अनुच्छेद 124। अनुच्छेद 124 क्या कहता है कि भारत में एक सर्वोच्च न्यायालय होगा, यानी सर्वोच्च न्यायालय के गठन की बात कही गई है अनुच्छेद 124 में। और भारत में जो वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय कहाँ है? तो नई दिल्ली में है, ठीक है। अनुच्छेद 131 बेसिक पावर यानी मूल आरंभिक अधिकार जो दिया गया है ये अनुच्छेद 131 में इसकी बात कही गई है। अनुच्छेद 137 न्याय पुनरावलोकन, न्याय पुनरावलोकन जो है अनुच्छेद 137 में है और यही न्याय पुनरावलोकन जो है अमेरिका के संविधान से लिया गया है। चलिए अगला है अनुच्छेद 143। तो अनुच्छेद 143 पहले भी पढ़ चुके हैं कि राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से सलाह ले सकते हैं, लेने का अधिकार उनके पास है, लेकिन उसको मतलब मन करेगा तो मानेंगे, नहीं मन करेगा तो नहीं मानेंगे, बाध्य नहीं है। अनुच्छेद 148 नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक जो कैग होते हैं, CAG controller and auditor general जो होते हैं सीएजी, अनुच्छेद 148 151 तक होते हैं। तो अनुच्छेद 148 में क्या है? नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक है। अनुच्छेद एक सौ बावन, तो अनुच्छेद एक सौ बावन में है राज्यपाल की परिभाषा, यानी हर राज्य में एक राज्यपाल होंगे। तो ये क्या है? राज्यपाल की जो भाषा जो है, परिभाषा जो है, या राज्यपाल सीधे कहिए तो ये अनुच्छेद एक सौ बावन में है। सॉरी, राज्यपाल की परिभाषा अनुच्छेद एक सौ बावन में है। हर राज्यों के लिए एक राज्यपाल जो होंगे वो अनुच्छेद एक सौ तिरपन में होंगे, ठीक। तो अनुच्छेद एक सौ तिरपन में क्या है कि राज्यों के लिए राज्यपाल का प्रावधान किया गया है। राज्यों के लिए राज्यपाल यानी राज्य का जो मेन होंगे, राज्य के जो प्रधान होंगे वह राज्यपाल होंगे। जैसे देश के लिए राष्ट्रपति सर्वोपरि है, वैसे ही राज्यों के लिए राज्यपाल सर्वोपरि होते हैं। अनुच्छेद एक सौ चौवन, तो राज्यपाल की शक्ति का जो प्रावधान है अनुच्छेद एक सौ चौवन में है। अनुच्छेद एक सौ चौवन में क्या कहा गया है कि राज्यपाल की शक्ति के बारे में कहा गया है। और राज्यपाल का जो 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 कार्यकाल होता है वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत बना रहता है। अनुच्छेद एक सौ पचपन, अनुच्छेद एक सौ पचपन में है राज्यपाल का निर्वाचन। राज्यपाल का निर्वाचन अनुच्छेद 155 से होता है। अनुच्छेद 161 में क्या है तो राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति प्रदान है। राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति प्रदान है। चलिए अगला प्रश्न है अनुच्छेद एक सौ तिरसठ। तो अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में है राज्य मंत्री परिषद जो राज्यपाल की सहायता के लिए बनता है वो अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में इसकी बात कही गई है। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ, तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के द्वारा। अनुच्छेद एक सौ पैंसठ महाधिवक्ता, महाधिवक्ता अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में है। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ राज्य विधान मंडल, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में राज्य विधान मंडल की व्यवस्था की बात कही गई है। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर राज्य विधान परिषद का गठन, जो वर्तमान में वर्तमान में छः राज्य में राज्य में जो है विधान परिषद है, ठीक है, याद रखिएगा। अनुच्छेद 170 विधानसभा की संरचना, अनुच्छेद 170 जो है विधानसभा की संरचना है। अनुच्छेद 171, तो अनुच्छेद 171 में है विधान परिषद की संरचना, अनुच्छेद 171 में विधान परिषद की संरचना। अनुच्छेद 214 राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय होगा, प्रत्येक राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय जो है अनुच्छेद 214 में कहा गया है। अनुच्छेद 216 उच्च न्यायालय का गठन, उच्च न्यायालय का जो गठन है अनुच्छेद 216 में कही गई है इसकी बात। चलिए अगला देख लेते हैं। अनुच्छेद 231 दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय जो हुआ ना, वह अनुच्छेद 231 में इसकी बात कही गई। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, याद रखिएगा। अनुच्छेद दो सौ उनचास, तो अनुच्छेद दो सौ उनचास में क्या कहता है कि राज्य सूची पर केंद्र द्वारा कानून बनाने की शक्ति का प्रावधान है। राज्य सूची है तो राज्य राज्य सरकार बनाएगा, लेकिन राज्य सूची पर केंद्र सरकार के द्वारा कानून बनाने की शक्ति का प्रावधान किया गया है। जैसे मान लीजिए कि कुछ राज्य सूची का विषय है, अगर विवाद हो जाए तो उस पर क्या करेंगे, तो ये केंद्र बना, केंद्र भी कानून उस पर बना सकता है अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत। अनुच्छेद दो सौ बासठ नदी जल विवाद, जैसे कावेरी नदी जल विवाद पढ़ते हैं हम लोग, तो अनुच्छेद दो सौ बासठ के तहत ये विवाद का निपटारा किया जाता है। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, तो अनुच्छेद दो सौ तिरसठ जो है ना, ये अंतर्राष्ट्रीय परिषद होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय परिषद जो है, इसकी जो बात कही गई अंतर्राष्ट्रीय भारत में अंतर्राष्ट्रीय परिषद, वो अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में है, जिसके अध्यक्ष कौन होते हैं, प्रधानमंत्री होते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए दोस्तों। शेयर जितना कीजिएगा और वैकेंसी का इंतजार मत कीजिए, वैकेंसी का इंतजार मत कीजिए, वैकेंसी जब आनी होगी आएगी। आप लोग तैयारी अपना पुख्ता रखिए, अगर तैयारी पुख्ता होगा तो आप लोग किसी भी नौकरी का मोहताज नहीं होंगे, नौकरी आप लोग को जरूर मिलेगी। चलिए।